हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे bharma Shimla mirch. इसे हम बिल्कुल ही नए तरीके से बनाएंगे, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। bharma Shimla mirch बनाने के लिए हम सबसे पहले इसकी फिलिंग तैयार करेंगे। इसके लिए हम एक कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल का डालेंगे और इसको गर्म होने देंगे। गर्म होते ही हम इसमें एक चम्मच जीरे का डालेंगे। इसके साथ ही हम एक चम्मच ग्रेट किया हुआ जिंजर और गार्लिक डालेंगे और इसको अच्छे से पकाएंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। अब इसमें दो बारीक कटे हुए प्याज डालेंगे और इसका रंग बदलने तक इसको भूनेंगे। प्याज ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। मसालों में हम सबसे पहले एक चम्मच haldi powder, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच aamchur powder और दो कटी हुई मिर्चें डालेंगे और इन मसालों को हम एक मिनट तक ऐसे ही पकाएंगे। अब इसमें 100 ग्राम कद्दूकस किया हुआ paneer डालेंगे और इसको मसालों के साथ एक मिनट तक पकाएंगे। अब इनमें मैश किए हुए चार बड़े उबले आलू डालेंगे और इनको मसालों के साथ दो मिनट तक पकाएंगे। मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे और लास्ट में इसमें आधी छोटी चम्मच गरम मसाला डालकर मिक्स करेंगे। अब हमारी फिलिंग बिल्कुल तैयार है। इसको ठंडा होने के लिए साइड पे रखेंगे। यहाँ मैंने 300 ग्राम Shimla मिर्च ली है। इसको अच्छे से धोकर सुखा लिया है। अब हम इन Shimla मिर्च के ऊपर वाली डंडियों को काटेंगे। ज़्यादातर लोग इसको टॉप से काट कर फिल करते हैं, लेकिन हम इस तरीके से इसको सेंटर से काट कर इसको फिल करेंगे और इसके बीच वाला जो वाइट पोर्शन होता है उसको सभी को काट कर हम बाहर निकाल देंगे ताकि हमारी फीलिंग अच्छे से भर सके। इसी तरह हम इसके भी सारे बीज बाहर निकालेंगे। अगर आप इस तरह से Shimla मिर्च को फिल करोगे तो पकाते टाइम इसकी फिलिंग बाहर नहीं आएगी और ये अच्छे से पकेगी। अब फिलिंग भी ठंडी हो चुकी है। अब हम इसको Shimla मिर्च पे भरेंगे। एक स्पून की हेल्प से हम इसको Shimla मिर्च के बीच दबा दबा कर भरेंगे। यहाँ पर हमने खास ध्यान रखना कि हम इसको बिल्कुल दबा दबा कर भरेंगे ताकि जो Shimla मिर्च को पकाते टाइम इसकी फीलिंग बाहर ना आए। इस तरीके से हम सारी ही Shimla मिर्च को फिल कर लेंगे और सारी Shimla मिर्च फिल करने के बाद इसको कढ़ाई में पकाएंगे। आप चाहे तो इसको बेक भी कर सकते हो। अब हम सेम ही कढ़ाई लेंगे, इसमें एक चम्मच हम तेल का डालेंगे। आप चाहे तो तेल थोड़ा ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हो। अब हम भरी हुई Shimla मिर्च के सारे ही पीसेस इसमें बहुत ही ध्यान से रखेंगे। इनको बिल्कुल सीधा रखेंगे ताकि जो इनकी फीलिंग बाहर ना आए। इसको दो तीन मिनट के लिए ढककर मीडियम गैस पर पकाएंगे ताकि ये जले ना। दो तीन मिनट बाद अब हम इनको पलटेंगे। आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि हमारी Shimla मिर्च नीचे से पक चुकी है। इस स्टेप को हम बिल्कुल ही ध्यान से करेंगे ताकि हमारी फीलिंग बाहर ना निकले।
अब हम इसको एक बार फिर से पलटेंगे। आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि हमारी Shimla मिर्च दोनों तरफ से अच्छे से पक चुकी है। bharma Shimla mirch अब बिल्कुल तैयार है। अब हम इसको सर्व करेंगे।